पेवेलियन में भाई क्या कोई हलवा बंट रहा था? एक के बाद एक और विकेट आउट, एक के बाद एक और विकेट आउट, इतनी क्या जल्दी थी यार? पिच पे टाइम भी नहीं बता, बिता सके आप लोग यार। ऐसी परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट करते हैं हम आप लोगों से। बहुत सी एक्सपेक्टेशन थी। जो कोई काम 94 इयर्स की हिस्ट्री में कोई भी टीम नहीं कर पाई, वो काम न्यूजीलैंड ने कर दिया, क्लीन स्वीप कर दिया इंडिया को। इतनी गंदी हार हमने कभी नहीं एक्सपेक्ट की थी टीम इंडिया से स्पेशली। और हमारे बैटर्स को पता ही नहीं चल रहा है कैसे आउट हो रहे हैं भाई। न्यूजीलैंड ने भी सेम पिच पे किया, बैटिंग किया, बॉलिंग किया, वो कैसे मतलब प्रेशर सिचुएशन को भी हैंडल करके कैसे पिच पे टाइम स्पेंड कर, कर गए आप लोगों से ज़्यादा। दोस्तों, कोई भी टीम जो 94 इयर्स की हिस्ट्री में इंडिया की सरजमी पे इंडिया को क्लीन स्वीप नहीं कर पाई थी, वो टीम अब न्यूजीलैंड बन गई है। न्यूजीलैंड ने 94 इयर्स की हिस्ट्री तोड़ के रख दी और एक नया रिकॉर्ड बना दिया, इंडिया को इंडिया की सरजमी पे क्लीन स्वीप कर दिया। Clueless batting हमारे बैटर्स, विराट कोहली को क्या हो गया है, रोहित शर्मा को क्या हो गया है भाई, 10 5 15, ये, ये भी कोई स्कोर है? माना कि भाई इन्होंने बहुत अच्छा काम किया और उसकी उसके लिए हम अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन ऐसी परफॉर्मेंस तो हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि क्लीन स्वीप करके चले जाएगी कोई भी टीम इंडिया को इंडिया की सरजमी पे। फैंस को काफ़ी हर्ट हुआ दोस्तों, मुझे भी हर्ट हुआ। कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसा लगा। यार इनकी बैटिंग कैसी है, जैसे मतलब कोई वही बात आ गई, कुछ बंट रहा था वहाँ पे, हलवा बंट रहा था कि भाई तू चल मैं आया, तू चल मैं आया, तू चल मैं आया। क्या खेल दिखाया यार। अब तो भाई पाकिस्तानी मीडिया वाले बैंड बजा देंगे। बहुत बुरा हुआ यार जो भी हुआ ना, इतना सब हमने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था। चलो ठीक है, 2 टेस्ट मैच हार गए थे, हमने सोचा था थर्ड टेस्ट मैच तो जीत जाओगे आप लोग, लेकिन नहीं, कुछ हो ही नहीं पाया भाई। सेंटनर ने बजा दी सारे बैट्समैन की, एक के बाद एक आउट किया था उसने। अगर पिछली आ, हम बात करें पिछले 2 टेस्ट मैच की, इंडियन बॉलिंग की बात करूं तो भाई वाशिंगटन सुंदर, उसने सबसे अच्छा किया मेरी नज़र में। लेकिन हमारे बैटर्स ने बहुत ही मतलब Clueless batting की, कुछ बहुत सारी गलतियां की, जिसके बाद क्या हुआ, न्यूजीलैंड इतिहास रचने में कामयाब हो गई। अगर आप भी टेस्ट मैच देखते हो तो आप बता दो कौन से प्लेयर को रिटायरमेंट लेनी चाहिए, कौन से प्लेयर ने ख़राब बैटिंग की, आपको क्या लग रहा था कि इंडिया क्लीन स्वीप हो जाएगी या नहीं। खैर, जो भी हमारे चैनल पे पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन दबाना, ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो लेके आएँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में। बहुत मूड ख़राब हो गया है इंडिया की परफॉर्मेंस देख के।